एप्पल कंपनी के को फाउंडर Steve Jobs ने अपनी famous speech stay hungry stay foolish में अपने लाइफ एक्सपीरियंस की तीन स्टोरीज शेयर की थी। ये तीन कहानियाँ इतनी मोटिवेशनल थी कि अगर कोई इंसान इसके मॉरल्स को अपनी ज़िंदगी में धारण कर ले तो उसकी ज़िंदगी बदल सकती है। स्टीव जॉब्स की स्पीच की पहली स्टोरी कनेक्टिंग द डॉट्स मैं आपको सुना चुकी हूँ। जिन्होंने अगर इस स्टोरी को नहीं सुना है तो ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके वह स्टोरी सुन सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको सुनाऊँगी स्टीव जॉब्स की स्पीच की दूसरी कहानी love and loss. Steve Jobs ने अपनी दूसरी कहानी कुछ इस तरह से स्टार्ट की। मेरी दूसरी कहानी लव एंड लॉस के बारे में है। मैं जिस चीज़ को चाहता था वह मुझे जल्दी ही मिल गई। वॉज और मैंने अपने पेरेंट्स की गराज में एप्पल शुरू की, तब मैं 20 साल का था। हमने बहुत मेहनत की और 10 साल में एप्पल दो लोगों से बढ़कर दो बिलियन और 4000 लोगों की कंपनी हो गई। हमने अभी एक साल पहले ही अपनी फाइनेस्ट क्रिएशन मैकिंटोश रिलीज़ की। मैं तीस का हो गया था और मुझे कंपनी से फायर कर दिया गया। आप अपनी बनाई हुई कंपनी से फायर कैसे हो सकते हैं? वेल, जैसे जैसे कंपनी ग्रो की, हमने एक ऐसे टैलेंटेड आदमी को हायर किया जिसे मैंने सोचा कि वो मेरे साथ मिलकर कंपनी रन करेगा। पहले एक साल सब कुछ ठीक ठाक चला, लेकिन फिर कंपनी के फ्यूचर विजन को लेकर हम दोनों में मतभेद होने लगे। बात बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स तक पहुँच गई और उन लोगों ने उसका साथ दिया। सो एट थर्टी मुझे निकाल दिया गया, पब्लिकली निकाल दिया गया। जो मेरी पूरी एडल्ट लाइफ का फोकस था, अब वह ख़त्म हो चुका था और ये बिल्कुल ही तबाह करने वाला था। मुझे सचमुच अगले कुछ महीनों तक समझ ही नहीं आया कि मैं क्या करूँ। मुझे महसूस हुआ कि ये सब कुछ इतनी आसानी से एक्सेप्ट करके मैंने अपने पहले की जनरेशन के एंटरप्रेन्योर्स को नीचा दिखाया है। मैं डेविड पैकर्ड और बॉब नॉयस से मिला और उनसे सब कुछ ऐसे हो जाने पर माफ़ी मांगी। मैं एक बहुत बड़ा पब्लिक फेलियर था। एक बार तो मैंने वैली छोड़कर जाने की भी सोची, पर धीरे धीरे मुझे एहसास हुआ कि जो मैं काम करता हूँ उसके लिए मैं अभी भी पैशनेट हूँ। एप्पल में जो कुछ हुआ उसकी वजह से मेरे पैशन में ज़रा भी कमी नहीं आई है। मुझे रिजेक्ट कर दिया गया है, पर मैं अभी भी अपने काम से प्यार करता हूँ। इसलिए इसलिए मैंने एक बार फिर से शुरुआत करने की सोची। मैंने तब नहीं सोचा, पर अब मुझे लगता है कि एप्पल से फायर किए जाने से अच्छी चीज़ मेरे साथ हो ही नहीं सकती थी।
सक्सेसफुल होने का बोझ अब बिगिनर्स होने के हल्के पल में बदल चुका था। मैं एक बार फिर खुद को बहुत फ्री महसूस कर रहा था। इस फ्रीडम की वजह से मैं अपनी लाइफ की सबसे क्रिएटिव पीरियड में जा पाया। अगले पाँच सालों में मैंने एक कंपनी नेक्स्ट और दूसरी कंपनी पिक्सर स्टार्ट की और इसी दौरान मेरी मुलाकात बहुत ही अमेजिंग लेडी से हुई, जो आगे चलकर मेरी वाइफ बनी। पिक्सर ने दुनिया की पहली computer animated movie Toy Story बनाई और इस वक्त ये दुनिया का सबसे सफल एनिमेशन स्टूडियो है। एप्पल ने एक अप्रत्याशित कदम उठाते हुए नेक्स्ट को खरीद लिया और मैं एप्पल में वापस चला गया। आज एप्पल नेक्स्ट द्वारा डेवलप की गई टेक्नोलॉजी यूज़ करती है। अब लॉरेंस और मेरा एक सुंदर सा परिवार है। मैं बिल्कुल श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर मुझे एप्पल से नहीं निकाला गया होता तो मेरे साथ ये सब कुछ नहीं होता। ये एक कड़वी दवा थी, पर शायद मरीज को इसकी ज़रूरत थी। कभी-कभी ज़िंदगी आपको इसी तरह ठोकर मारती है। अपना विश्वास मत खोइए। मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि मैं सिर्फ इसलिए आगे बढ़ता गया क्योंकि मैं अपने काम से प्यार करता था। I loved my work. आप रियली क्या पसंद करते हैं ये आपको जानना होगा। जितना अपने लव को फाइंड करना ज़रूरी है, उतना ही उस काम को ढूंढना ज़रूरी है जिसे आप सचमुच इंजॉय करते हो। आपका काम आपकी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा होगा और ट्रूली सेटिस्फाइड होने का एक ही तरीका है कि आप वो करें जिसे आप सचमुच एक बड़ा काम समझते हो। और बड़ा काम करने का एक ही तरीका है कि आप वो करें करना आप इंजॉय करते हो। यदि आपको अभी तक वो काम नहीं मिला है तो आप रुकिए मत, उसे खोजते रहिए, जैसा कि दिल से जुड़ी हर चीज़ में होता है। वो जब आपको मिलेगा तब आपको पता चल जाएगा। और जैसा कि किसी अच्छी रिलेशनशिप में होता है, वो समय के साथ साथ और अच्छा होता जाएगा। इसलिए खोजते रहिए, रुकिए मत। तो ये थी स्टीव जॉब्स के मोटिवेशनल स्पीच की दूसरी कहानी। इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि जीवन अक्सर हमें ठोकर मारता है, लेकिन हमें उससे निराश होकर बैठ नहीं जाना चाहिए। यह समझना चाहिए कि जो होता है अच्छे के लिए होता है और प्रयास करते रहना चाहिए। आई होप आपको ये स्टोरी काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सुनाऊंगी स्टीव जॉब्स की थर्ड स्टोरी डेथ के बारे में। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि और लोग भी ऐसी कहानियाँ सुनकर मोटिवेट हो सके। Till then, good bye and take care.